dusshera पर क्यों बांटे जाते हैं सभी को शमी के पत्ते? आश्विन शुक्ल की दशमी के दिन विजयादशमी यानी दशहरे का पर्व मनाया जाता है। इस बार 24 अक्टूबर 2023 मंगलवार के दिन दशहरा उत्सव मनाया जाएगा। दशहरा के दिन रावण दहन के बाद एक दूसरे को शमी के पत्ते देकर गले मिलकर दशहरे की बधाई देने का प्रचलन है। आखिर ये शमी के पत्ते क्यों बांटे जाते हैं, क्या है इसके पीछे का इतिहास और परंपरा? एक, दशहरे पर शमी के वृक्ष की पूजा और उसके पत्ते को बांटने का प्रचलन है। जब लोग रावण दहन करके आते हैं तो एक दूसरे को शमी के पत्ते बांटते हैं। दो, माना जाता है कि दशहरे के दिन कुबेर ने राजा रघु को स्वर्ण मुद्रा देते हुए शमी की पत्तियों को सोने का बना दिया था, तभी से शमी को सोना देने वाला पेड़ माना जाता है। तीन, यह भी कहते हैं कि श्री राम ने रावण से युद्ध लड़ने से पहले शमी के वृक्ष की पूजा की थी। चार, श्री राम ने युद्ध में विजयी होने के बाद अयोध्या वासियों को स्वर्ण दान में दिया था। इसी के प्रतीक स्वरूप परंपरा से अब शमी के पत्ते को बांटा जाता है। पाँच, पांडवों ने अपने अज्ञातवास के दौरान अपने अस्त्र शस्त्रों को शमी के पेड़ में छिपाकर रखा था। उपरोक्त कारणों के चलते दशहरे पर शमी की बांटने और इसकी पूजा का प्रचलन है। दशहरे पर शमी पूजा के फायदे। एक, दशहरे के दिन इसकी पूजा करने से कई तरह के संकटों से व्यक्ति बच जाता है और हर क्षेत्र में वह विजयी रहता है। दो, शमी वृक्ष की पूजा करने से शनि ग्रह संबंधी सभी प्रकार के दोष समाप्त हो जाते हैं, जैसे शनि की साढ़े साती, ढैया आदि। तीन, विजयादशमी के दिन शमी वृक्ष पूजा करने से घर में तंत्र मंत्र का असर खत्म हो जाता है। चार, शमी पूजा से सभी तरह का संकट मिटकर सुख, शांति और समृद्धि की प्राप्ति होती है। पाँच, दशहरे पर शमी के पत्ते तोड़ना नहीं चाहिए। नीचे ताज़ा गिरे हुए पत्ते को या तो अपने पास संभाल कर रख लें या शिवजी पर चढ़ाएं। इससे सभी तरह की बाधाएं दूर हो जाएगी।
यदि आपको वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।